नमस्कार, आज मैं आपको मेलेबल कास्ट आयरन के बारे में बता रहा हूँ। मेलेबल कास्ट आयरन क्या है? वह कास्ट आयरन जिसको पीटा जा सकता है, यानी जिसमें मेलेबिलिटी गुण होता है, ऐसे कास्ट आयरन को हम मेलेबल कास्ट आयरन कहते हैं। इसमें कौन-कौन से गुण होते हैं ये जानिए। यह तन्य होता है, इस पर मशीनिंग किया जा सकता है, यह जंग अवरोधी होता है, इसमें उचित शक्ति होती है एवं कड़ापन मौजूद रहता है। इसका उपयोग कहाँ कहाँ होता है? तो मेलेबल कास्ट आयरन का उपयोग मोटर, स्कूटर, कपड़ा, कृषि इत्यादि के कारखानों के पुर्जे, ब्रेक ड्रम, लीवर, चक्के के हब, ट्रक एक्सल असेंबली के कास्टिंग इत्यादि में इसका उपयोग किया जाता है। <clears throat> इसकी प्राप्ति कैसे होती है? व्हाइट कास्ट आयरन का उचित एनीलिंग करते हैं और फिर उचित एनीलिंग करके उसको हम प्राप्त करते हैं, मेलेबल कास्ट आयरन बनाते हैं। मतलब व्हाइट कास्ट आयरन से ही मेलेबल कास्ट आयरन बनाते हैं। धातु के गलाने की विधि क्या-क्या है? तो मेलेबल कास्ट आयरन को कुपला फर्नेस में गलाते हैं, वायु भट्टी, विद्युत आर्क भट्टी इत्यादि में भी गलाने का काम करते हैं। कभी-कभी क्या करते हैं, क्यूपोला में गलाए गए मेलेबल सॉरी कभी-कभी क्यूपोला में गलाए गए आयरन को पुनः एयर फर्नेस में ले जाते हैं या इलेक्ट्रिक आर्क फर्नेस में ले जाके मेल्ट करते हैं। तो इस तरह से वह रिफाइन हो जाता है। तो यह प्रोसेस डुप्लेक्सिंग कहलाता है। इसको नोट कर लेंगे। डुप्लेक्सिंग प्रोसेस में क्या होता है कि कुपला में सबसे पहले आयरन को गलाया और पुनः उसको एयर फर्नेस या इलेक्ट्रिक फर्नेस में ले गया और वहाँ पे उसका मेल्टिंग करके रिफाइन किया। तो यह प्रोसेस कहलाता है डुप्लेक्सिंग। अधिकांशतः air furnace malleable cast iron के हेतु उपयोगी होता है, क्योंकि एयर फर्नेस में कार्बन या अन्य एलिमेंट जो होते हैं उनको कमी बेशी किया जा सकता है, यानी अच्छी तरह से उसको नियंत्रित किया जा सकता है। इस प्रकार मेलेबल कास्ट आयरन के बारे में आपने जाना। नेक्स्ट आपको मैं annealing of white cast iron बताऊंगा। धन्यवाद।